हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में हम कक्षा 10 का अर्धवार्षिक जो परीक्षा इस समय चल रहा है उसमें हम आज विज्ञान का पेपर देखेंगे, जो आपके बोर्ड के एग्ज़ाम के लिए ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। इस क्वेश्चन को आप देखें और याद करने का प्रयास करें। देखिए फ्रेंड्स, आपको इसमें कितना 3 घंटे का समय मिला था, जिसमें 70 नंबर का प्रश्न पूछा गया था। इसमें 20 नंबर का आपको वस्तुनिष्ठ अर्थात बहुविकल्पी प्रश्न था और 50 नंबर का आपका लिखित प्रश्न पूछा गया था। ठीक है फ्रेंड्स, देखिए चलिए हम चलते हैं और सीधे देखते हैं कि आपका प्रश्न किस प्रकार का पूछा गया था अर्धवार्षिक पेपर में। फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन को आप देख के अनुमान लगा सकते हैं कि आपके बोर्ड का एग्जाम जो 2023 में होने वाला है उसमें किस प्रकार का प्रश्न आ सकता है, और इसमें से हो सकता है कि 2 से 4 क्वेश्चन आपके बोर्ड के एग्जाम में भी आ सकता है। तो इस प्रश्न पत्र को आप ध्यानपूर्वक देखें। तो फ्रेंड्स देखिए, आपका खंड अ है जिसमें हम बहुविकल्पीय प्रश्न को देखेंगे। ठीक है, देखिए आपका प्रश्न यहाँ पे पूछा गया था कि एक उत्तल दर्पण की फोकस दूरी क्या होगी जिसकी वक्रता त्रिज्या 32 सेंटीमीटर है। तो फ्रेंड्स, आपको जो फोकस दूरी होता है पता होगा कि वक्रता त्रिज्या क्या होता है, आधा होता है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे इस प्रश्न का राइट आंसर था ब, 16 सेंटीमीटर। आपका अगला प्रश्न पूछा गया था कि स्वास्थ्य आँख के लिए दूर बिंदु होता है। तो फ्रेंड्स देखिए, स्वास्थ्य आँख के लिए जो न्यूनतम दूरी होता है तो 25 सेंटीमीटर होता है, लेकिन यहाँ पे पूछा है दूर बिंदु, तो दूर बिंदु कितना होता है फ्रेंड्स, अनंत होता है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर द का होगा। अगला प्रश्न आपका है फ्रेंड्स कि अंतरिक्ष यात्रियों को आकाश दिखाई देता है। तो फ्रेंड्स जो अंतरिक्ष में यात्री जाते हैं तो उसका आकाश का रंग आपका होता है काला दिखाई देता है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर अ होगा। फ्रेंड्स इन प्रश्नों को आप देख के आप बोर्ड का एग्जाम का प्रिपरेशन अच्छे प्रकार से कीजिए और इस प्रश्न पत्र को ध्यानपूर्वक देखें। 2 से 4 क्वेश्चन आपके बोर्ड के एग्जाम में जरूर आएगा। देखिए आपका अगला प्रश्न पूछा गया था, एक लघु परिपथ में धारा का मान होता है। तो फ्रेंड्स जब सर्किट लघु परिपथ होता है तो उसमें धारा का मान अधिकतम होता है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर आपका स होगा। ठीक है, आपका अगला प्रश्न, बिजली के बल्ब का तंतु बना होता है। जो बिजली का बल्ब होता है फ्रेंड्स, जो आपके घर में बल्ब जलता है उसका जो तंतु होता है किसका बना होता है, तो टंगस्टन का बना होता है। इस प्रश्न का राइट आंसर टंगस्टन होगा। आपका अगला प्रश्न फ्रेंड्स, समतल दर्पण की फोकस दूरी होती है। तो जो फ्रेंड्स समतल दर्पण होता है उसकी फोकस दूरी अनंत होता है। इस प्रश्न का राइट आंसर आपका ब वाला होगा। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। आपका अगला प्रश्न है फ्रेंड्स, मानव नेत्र द्वारा वस्तु का प्रतिबिंब बनता है। ठीक है, तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा रेटिना। तो मानव नेत्र के द्वारा जो प्रतिबिंब बनता है कहाँ पे बनता है फ्रेंड्स, रेटिना पर बनता है।
चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं, ये उपखंड ख है। यहाँ पे देखते हैं फ्रेंड्स, निम्नलिखित में से कौन सा धातु तत्व धात्विक है, ठीक है, इसमें से धातु बताना है फ्रेंड्स। तो ये आपके सामने चार ऑप्शन है, तो इसमें से राइट आंसर होगा ब का, लिथियम होगा, ठीक है। तो कौन सा धातु है फ्रेंड्स? तो लिथियम आपका क्या है, धातु है। फिर इसके बाद अगला प्रश्न नौ नंबर का है कि यूरेनियम है। तो फ्रेंड्स यूरेनियम आपका क्या है कि क्षार धातु है, अधातु है, गैस है या रेडियो एक्टिव तत्व है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे याद रखिएगा जो यूरेनियम होता है रेडियो एक्टिव तत्व होता है। इस प्रश्न का राइट आंसर द होगा। आपका अगला प्रश्न है फ्रेंड्स कि सल्फर डाइऑक्साइड का जलीय विलयन होता है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आप याद रखिएगा कि जो सल्फर डाइऑक्साइड होता है उसका जलीय विलयन जो होता है आपका अम्लीय बनता है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा अम्लीय। आपका अगला प्रश्न फ्रेंड्स, क्षारीय विलयन का जो पीएच मान होता है, तो फ्रेंड्स जो क्षारीय विलयन होता है उसका पीएच मान सात से अधिक होता है। यदि सात से कम होगा तो अम्लीय हो जाएगा और सात से अधिक होगा तो क्षारीय। तो इस प्रश्न का राइट आंसर द होगा। आपका अगला प्रश्न फ्रेंड्स, क्षारक के साथ हल्दी का रंग होता है, ठीक है। तो इस प्रश्न का देखिए आपके सामने चार ऑप्शन था, पीला बने, पीला होगा कि भूरा लाल होगा, नारंगी होगा, अपरिवर्तित रहेगा। तो इस प्रश्न का राइट आंसर ब होगा, नारंगी, यानी क्षारक को, क्षारक के साथ हल्दी का रंग नारंगी होता है। आपका अगला प्रश्न है फ्रेंड्स कि 25 सेंटीग्रेड ताप पर जल का आयनिक गुणनफल होता है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा आपका ब। देखिए फ्रेंड्स इसमें और इसमें का आपको कंफ्यूजन हमेशा या होता है, तो इसको हमेशा याद रखिएगा कि ये दस माइनस चौदह होता है। इसको आप याद रखिएगा कि 25 सेंटीग्रेड ताप पर जल का जो आयनिक गुणनफल होता है दस माइनस चौदह होता है। चलिए अब देखते हैं अगला उपखंड ग का। इसमें आपका चौदहवें नंबर का प्रश्न है, पित्त का निर्माण होता है, यानी पित्त का निर्माण कहाँ पे होता है फ्रेंड्स? तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा पित्त का निर्माण पित्ताशय में होता है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर अ होगा। आपका अगला सवाल है, द्वार कोशिकाएं पाई जाती है, द्वार कोशिकाएं कहाँ पाई जाती है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा ब, रंध्रों में। तो द्वार कोशिकाएं कहाँ पाई जाती है फ्रेंड्स? रंध्रों में। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। देखिए आपके सामने ये प्रश्न है अगला सोलहवें नंबर का कि प्रचलित रूप से ऊर्जा गृह कहलाता है, यानी ऊर्जा गृह यानी पावर हाउस किसको, ऊर्जा का पावर हाउस किसे कहते हैं फ्रेंड्स? तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा माइटोकॉन्ड्रिया। तो इस प्रश्न का राइट आंसर क्या हो जाएगा फ्रेंड्स? माइटोकॉन्ड्रिया। देखिए आपको सत्रह नंबर का प्रश्न है कि एक अणु ग्लूकोज को, ग्लूकोज के पूर्ण ऑक्सीकरण में कितने एटीपी अणु प्राप्त होता है? यहाँ पे देखिए बत्तीस दिया है, छत्तीस दिया है, चौंतीस, अड़तीस। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा बत्तीस। अब देखिए अगला प्रश्न है फ्रेंड्स, पाद पादपों में जल का कार्य होता है, यानी जाइलम, सॉरी दोस्तों, पादपों में जाइलम का कार्य होता है, यानी जाइलम का कार्य बताना है, तो इसका राइट आंसर होगा ब, जल का संवहन, यानी जो जाइलम का मेन काम होता है जल का संवहन करता है, तो इस प्रश्न का राइट आंसर ब होगा। ठीक है, आपका अगला प्रश्न है कि अलैंगिक जनन मुकुलन द्वारा होता है, तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर हो जाएगा अमीबा में। ठीक है, अगला प्रश्न आपका है केवल प्रोटीन के बने होते हैं। तो देखिए आपके सामने चार ऑप्शन है, प्रायोन्स होता है या क्लोरोप्लास्ट है या जीन्स या लाइसोसोम। तो जो प्रोटीन का केवल बना होता है ये प्रायोन्स होता है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा प्रायोन्स। ठीक है फ्रेंड्स, यहाँ पे 20 क्वेश्चन आपका क्या था कि वस्तुनिष्ठ प्रश्न था। देखिए अब यहाँ पे चलते हैं लघु उत्तरीय प्रश्नों को देखते हैं। आप इन प्रश्नों को देखें और यहाँ से आप हल करने का प्रयास करें। ठीक है, देखिए आपका सवाल है कि 15 सेंटीमीटर फोकस दूरी के लिए उत्तल दर्पण से कोई बिंब 10 सेंटीमीटर दूर पर रखता है, प्रतिबिंब की स्थिति तथा प्रकृति ज्ञात करना है, यह प्रश्न था आपका। फिर भौतिक विज्ञान से आपका है कि कांच के प्रिज्म द्वारा श्वेत प्रकाश का विक्षेप स्पष्ट कीजिए। आपका अगला प्रश्न था प्रकाश का परावर्तन क्या है, परावर्तन के नियमों का उल्लेख कीजिए। फ्रेंड्स ये जितने प्रश्न हैं आपके बोर्ड के एग्जाम में कई बार रिपीट हो चुके हैं, तो इसमें से एक या दो प्रश्न आपके बोर्ड के एग्जाम में आ सकता है, तो इन प्रश्नों को आप किताब से पढ़ लें। ठीक है, आपका अगला प्रश्न था दीर्घ उत्तरी में एक ओम का नियम। ये आपको पता होगा फ्रेंड्स कि क्लास 10 में जो विज्ञान के पेपर हो तो ओम का नियम कितना इंपॉर्टेंट, हर साल ओम के नियम से सवाल पूछ देता है या इसका आपका नियम पूछ देता है कि ओम का नियम क्या है, इसे सत्यापन पूछता है और परिपथ आरेख के बारे में, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है, अब देखिए मानव नेत्र, आपको पता होगा कि मानव नेत्र कितना, ये सवाल ये सवाल इतना इंपॉर्टेंट है कि इन दोनों क्वेश्चन में से एक क्वेश्चन आपके बोर्ड के एग्जाम में आ जाता है। ठीक है, तो इन क्वेश्चनों को आप ध्यानपूर्वक आप किताब में देख के इसको पढ़ने का प्रयास कीजिए। मानव नेत्र का सचित्र वर्णन कीजिए तथा नेत्र द्वारा रेटिना पर प्रतिबिंब का बनना किरण आरेख द्वारा स्पष्ट कीजिए। ये तो आपके सब थे। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं फ्रेंड्स, रसायन विज्ञान से उपखंड वाला। देखिए निस्तापन और भर्जन, ये आप पेपर में मिला लीजिएगा, देख लीजिएगा कि आपके पेपर में आ चुका है। ठीक है, पीएच मान भी आ चुका है, दैनिक जीवन पीएच का महत्व पूछता है। ठीक है, अब दीर्घ उत्तरी में देखिए निम्न पर टिप्पणी लिखिए, संक्षारण क्या होता है, विकृति गंधिता क्या होता है। इसके बाद देखिए अब यहाँ पे धावन सोडा दिया, तो देखिए फ्रेंड्स आपके पेपर में धावन सोडा हो गया, ब्लीचिंग पाउडर हो गया, ठीक है, विरंजक चूर्ण, ये सब जितने होते हैं इस पे आपका सूत्र पूछता है, रासायनिक सूत्र बनाने की विधि आपके पेपर में आते हैं। ये दो तीन जो है रासायनिक नाम उनको याद रखिएगा और उसे पढ़ने का प्रयास कीजिए। आपका अगला उपखंड ग है, देखिए आप पूछा रंध्र क्या है, इसकी उपयोगिता स्पष्ट कीजिए। ये आपके क्या है, जीव विज्ञान से है। एटीपी क्या है, इसका निर्माण किस प्रकार होता है, कायिक जनन क्या है, कायिक जनन के लाभ, इन प्रश्नों को आप अपने किताब में देख के पढ़ सकते हैं। दीर्घ उत्तरी वह यहाँ पे बस सिर्फ आपको ये बता रहे हैं फ्रेंड्स कि देखिए आपके बोर्ड के एग्जाम में पेपर किस लेवल का आता है और किस प्रकार के प्रश्न पूछ सकता है, उन सभी प्रश्नों को देख के आप किताब से पढ़ सकते हैं। देखिए वाष्पोत्सर्जन किसे कहते हैं, इसके महत्व को चित्र की सहायता से स्पष्ट कीजिए। ठीक है, एक सवाल पूछा था। फिर यहाँ पूछा था परिवार नियोजन किसे कहते हैं, परिवार नियोजन की विभिन्न विधियों का वर्णन कीजिए। तो फ्रेंड्स ये आप।